मरीजों के दिल का सौधा, सैफई मेडिकल कॉलेज में 250 मरीजों को लगा दिये गए नकली पेसमेकर, डॉक्टर अरेस्ट सैफई के मेडिकल कॉलेज में ऐसी घटना हुई है जिसे जानकर हर इंसान का सिर शर्म से जुक जाएगा यूपी में इटावा जिले के सैफई गाव में एक ऐसी घटना सामने आई है जिसने हर किसी का सिर शर्म से जुका दिया है सैफई मेडिकल कॉलेज में तैनाथ कार्डियोलोजी विभाग के एक डॉक्टर पर डुप्लिकेट पेसमेकर खरीद कर दिल के मरीजों को लगाने का आरोप लगा है घुटाले के उन पैसों से वह डॉक्टर कई देशों यात्रा भी कराया है शिकायत मिलने के बाद पुलिस ने जाच की तो आरोप सही पाए गए पुलिस ने आरोपी को गिरफतार कर लिया है दवा कमपनियों से मिली भगत SSP संजे कुमार के मुताबिक सैफ़ई मेडिकल कॉलेज के हृदय रोग विभाग में तैनात असिस्टेंट प्रोफेसर डॉक्टर समीर सर्राफ के खिलाफ फरवरी 2022 में पुलिस को शिकायत मिली थी शिकायती ने कहा कि डॉक्टर समीर सर्राफ कुछ दवा कमपनियों से मिली भगत करके नकली पेसमेकर दिल के मरीजों को लगा रहे हैं और घोटाले के पैसों से विदेशों की सैर कर रहे हैं इसके बाद सैफई थाने में आरोपी डॉक्टर के खिलाफ भृष्टा चार अधिनियम और अन्य धराओ में मुकदमा दर्ज किया गया था सियो की जाँच में पाया गया दोशी उन्होंने बताया कि मामले की समवेदन शीलता को देखते हुए इस मामले की जाँच राजपत्रित अधिकारी से करवाने का फैसला लिया गया इसके तहट सियो सेफई नागेंदर को ये जाँच सौपी गई उनकी जाँच में जाँच में पाया गया मरीजों को जो पेसमिकर लगाए जाते थे वे डुपलिकेट होते थे इसके बदले में दवा कंपनियों की ओर से डॉक्टर समीर सर्राफ को मोटा कमीशन दिया जाता है 250 मरीजों को लगाए नकली पेसमिकर एसेसपी ने बताया कि अस्पताल के लिए अलग-अलग कंपनियों से जो समान खरीदा जाता था उसमें भी अनिमियता पाई गई है जांच में पता चला है कि डॉक्टर सर्राफ ने करीब 2.5 करोड़ा रुपय का घुटाला किया साथ ही करीब 250 मरीजों को नकली पेसमेकर लगा कर उनकी जान खत्रे में डाल दी है जांच में दोशी मिलने पर डॉक्टर समीर सर्राफ को अरेस्ट कर लिया गया इस घुटाले में अन्य लोगों के शामिल होने की भी आशंका है उनकी भी जांच की जा रही है